बॉलीवुड में इन दिनों शादी का जैसे सीजन ही चल रहा हो। जल्द ही कैटरीना कैफ और विक्की कौशल शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। इसी बीच एक्ट्रेस sara ali khan ने शादी को लेकर एक बड़ा रिएक्शन दिया है। sara ali khan इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म अतरंगी रे को लेकर सुर्खियों में है। फिल्म में उनका एक अलग ही अंदाज देखने को मिलेगा। हाल ही में फिल्म का एक ट्रेलर और एक गाना रिलीज किया गया, जिसे सोशल मीडिया पर खूब पसंद किया जा रहा है। इसी बीच सारा ने इंटरव्यू में अपनी शादी को लेकर बात की। इस दौरान उन्होंने बताया कि उन्हें किस तरह के लड़के से शादी करनी है और इस शादी के लिए उन्होंने अपनी एक शर्त भी बताई है। एक चैनल को दिए इंटरव्यू में सारा ने अपनी ज़िंदगी से जुड़े कई पहलुओं के बारे में बातचीत की। सारा ने अपनी शादी को लेकर कहा कि वो एक ऐसे व्यक्ति के साथ शादी करेंगी जो बाद में उनकी मां अमृता सिंह के साथ रहने के लिए तैयार हो। उन्होंने अपनी मां, जिन्होंने सिंगल मदर के तौर पर उनकी परवरिश की, इसके बारे में भी बात की थी। आपको बता दें कि आनंद एल रॉय निर्देशित इस फिल्म में सारा के साथ अक्षय कुमार और धनुष लीड रोल में हैं। ये फिल्म 24 दिसंबर को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होगी। लव ट्रायंगल पर बेस्ड इस म्यूजिकल ड्रामा में ए आर रहमान का म्यूजिक है। बता दें कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार ने अतरंगी रे के लिए करीब 200 करोड़ रुपए चुकाए हैं। इंटरव्यू के दौरान सारा से जब पूछा गया कि क्या आपने कभी बेड़ियों को तोड़ने और खुद कुछ करने की कोशिश की है, इस सवाल पर उन्होंने मज़ेदार जवाब देते हुए कहा, बिल्कुल नहीं। मैं किसी ऐसे व्यक्ति से शादी भी करूंगी जो मेरी माँ के साथ रह सके। मैं उसे कभी नहीं छोड़ने वाली। मेरी माँ बहुत लिबरल महिला हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वो मेरी तीसरी आंख हैं। हाल ही में एक इंटरव्यू में उन्होंने अपने पेरेंट्स यानी अमृता सिंह और सैफ अली खान के तलाक को सही बताया था। उन्होंने बताया कि कैसे माँ और पापा के तलाक पर उन्होंने खुद को संभाला था। सारा ने कहा था, यह बहुत आसान था। अगर आपको दो ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं और जहां कोई भी खुश नहीं है तो उन्हें अलग हो जाना ही बेहतरीन है। उन्होंने कहा कि अगर दो लोग अलग होने के बाद अपनी ज़िंदगी में खुश हैं तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। मुझे नहीं लगता वे दोनों आखिर में एक दूसरे के साथ खुश थे, तो इसलिए मुझे लगता है कि उस वक्त अलग हो जाना ही अच्छा फैसला था। ऐसे में जब भी आप मिलते हैं तो आपको एक अलग तरह की खुशी और वेलकम मिलता है। इसी के साथ अभी के लिए इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और जुड़े रहें हमारे चैनल next9life के साथ। धन्यवाद।